Hello everyone, Shiv Shakti channel में आप सभी का स्वागत है। ये currentenergy है twinflames की, और यहाँ पे सिर्फ एनर्जी को लेकर मैं बात करूँगी। आप फिजिकल बॉडी में मेल हैं फीमेल हैं ये मैटर नहीं करता है, ठीक है। मैं एनर्जी ही बताऊँगी। अगर आपसे रेजोनेट, रेजोनेट हो रही है तो समझ जाना ये मैस्कुलाइन एनर्जी है जो आपका इनर मैस्कुलाइन इम्बैलेंस है, ठीक है। और यही थ्री डी में कहीं ना कहीं मिरर हो रहा है, रिफ्लेक्श-, रिफ्लेक्शन पड़ रहा है इन सब चीज़ों का, ठीक है, रिफ्लेक्ट कर रही हैं। तो जो डीएफ हैं या dm हैं, ठीक है, आप लोग कहीं ना कहीं फियर से ऑपरेट कर रहे हो। आपकी जो पास्ट की कार्मिक साइकिल थी, आपको लग रहा था एंड हो चुकी हैं और हो भी चुकी हैं 90 से 95%, बट वो चीज़ें बार बार सरफेस हो रही हैं, ठीक है। कार्मिक साइकिल आपकी फिर से रिसरफेस हो रही है और वहाँ आपको फियर आ रहा है, तो आप समझ जाओ अभी आपके अंदर ये फियर का इशू है या कुछ कंट्रोल का इशू है या एंगर का इशू है, या, आ, मुझे ये भी दिख रहा है आप में से जो आपके साथ जो कार्मिक जुड़े हुए हैं, चाहे वो फैमिली में हो, आपके हस्बैंड हो, आपकी वाइफ हो या कोई भी हो, बहुत ज़्यादा मैनिपुलेट करने की कोशिश कर रहे हैं। बहुत ही ज़्यादा, आ, कार्मिक ड्रामा भी नज़र आ रहा है मुझे, क्योंकि ये फुल मून भी आ रहा है, तो आप ये चीज़ें अपनी लाइफ में देख सकते हो कि कार्मिक अपना रूप दिखा रहे हैं, अपना ड्रामा कर रहे हैं, मैनिपुलेट कर रहे हैं कि नहीं मैं ये कर दूंगा, मैं वो कर दूंगा। और आपकी फैमिली में भी कुछ लोग ऐसा बोल सकते हैं कि नहीं जो हो रहा है होने दो, मतलब जो गलत हो रहा है उसको आप होने दो, रोको मत। जो सपोर्ट कर रहे होंगे वो भी कहीं ना कहीं गिव अप करके आपसे बोल सकते हैं, ऐसा फैमिली में हो सकते हैं, या आप भी ऐसा सोच सकते हो कि जो हो रहा है होने दो। देखो कुछ गलत हो रहा है उस पर आपको एफर्ट डालना बहुत ज़रूरी है। अगर दिख रहा है सामने गलत हो रहा है, गलत का विरोध नहीं कर पा रहे हो तो ये भी एक इशू है। आँख बंद कर रहे हो या डर लग रहा है कि मैं नहीं कर सकती या मैं नहीं बोल सकती, मुझे बहुत फियर है, तो आप थ्रोट चक्रा पे वर्क करें। एक्शन नहीं ले पा रहे हो अपने लोअर चक्रास पे वर्क करें, क्योंकि गलत चीज़ का साथ देना भी गलत है। और अगर ये आपने पास्ट में कभी फेस किया है, आपके, अ, मॉम डैड ने आपको कंट्रोल किया है या सच बोलने से रोका है या सच का साथ देने से रोका है, तो ये भी आपके लिए एक बड़ा चैलेंज है इस टाइम में, जिसको आपको पार करना है। जो भी सरफेस हो रहा है इस कार्मिक, अ, एनर्जीज़ की वजह से, या कार्मिक पार्टनर हैं जो भी हैं आपके आसपास, उनको आप रिलीज़ कीजिए जो भी चीज़ें आ रही हैं सरफेस पर।
अगर आप यहाँ एक्शन नहीं लेंगे, आप चुप रहेंगे, आप डर की वजह से नहीं बोलेंगे या आप बहुत ज़्यादा गलत चीज़ों का विरोध नहीं करेंगे, तो डीएम भी वही चीज़ें करेंगे, वो भी गलत चीज़ों का विरोध नहीं करेंगे, गलत चीज़ों को सपोर्ट करेंगे, सही का सपोर्ट नहीं करेंगे। आपने देखा होगा जो अनअवेकन्ड डीएम होते हैं या डिसॉर्टेड डीएम होते हैं, वो सपोर्ट नहीं करते हैं डीएफ को, सही को, मतलब डीएफ आप सही हो या कुछ भी सही है उसको सपोर्ट नहीं करेंगे, गलत चीज़ को सपोर्ट करेंगे, गलत पर्सन को सपोर्ट करेंगे, कार्मिक पर्सन को सपोर्ट करेंगे। और जब इनकी अवेयरनेस बढ़ती है, वाइब्रेशन हाई होती है, ये किसकी वजह से होता है? जब आप इनर वर्क करते हो, अपनी वाइब्रेशन को हाई करते हो, हीलिंग करते हो, अपनी एनर्जी को थ्री डी से फोर डी में शिफ्ट करते हो, फोर डी से फाइव डी में शिफ्ट करते हो और आगे जितनी डायमेंशन अगर आप उनको भी क्रॉस कर देते हो तो कहीं ना कहीं आप एक यूनिवर्सल ट्रुथ से जुड़ जाते हो। आप इनर ट्रुथ को जानने लगते हो, रियलिटी क्या है उसको जानने लगते हो, समझ रहे हो ना? तो वही चीज़ कार्मिक आपको रोकने की कोशिश कर रही हैं। आप मैनिफेस्ट बहुत चीज़ें कर रहे हो, बट कहीं ना कहीं डाउट की वजह से, फियर की वजह से आपके लोअर चक्रास की एनर्जी कहीं ना कहीं रिलीज़ हो रही है, कार्मिक एनर्जीज, ठीक है। आपको बहुत ज़्यादा अपने ऊपर जो वर्क करना है वो फियर को लेकर वर्क करना है। कंट्रोल, जो कार्मिक लोग कंट्रोल करना चाह रहे हैं, आपको अपने अनुसार चलाना चाह रहे हैं कि हम जैसा चाहें वैसे चलो, हम जो कहें वो करो और गलत का ही साथ दो, तो नहीं, आपको गलत का साथ नहीं देना है। पूरा एफर्ट डालिए, आगे जो रिजल्ट आएगा वो ईश्वर की मर्जी है, बट आप अगर गलत का साथ दे देंगे तो ईश्वर भी आपका साथ नहीं देंगे। तो आपके पार्टनर भी यही चीज़ें फेस कर रहे हैं, मिरर कर रहे हो, ठीक है, एनर्जी कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा रिफ्लेक्ट कर रही है। डीएम भी अगर कार्मिक के साथ है तो वो कहीं फियर की वजह से एक्शन नहीं ले पा रहे हैं, फियर बहुत आ रहा है, डर लग रहा है कि कार्मिक कुछ भी कर सकता है, ठीक है, मैनिपुलेट हद से ज़्यादा कर रहे हैं कार्मिक। आप गलत हो वो सही है, ऐसा भी आपके साथ हो सकता है कि कार्मिक ही लोगों को शो करे कि हम सही हैं, हमने जो किया था वो सही किया था और इन्होंने जो किया वो गलत है, आप गलत हो। पर ईश्वर जानता है आपने क्या किया है क्या नहीं किया है, और उन्होंने क्या किया है वो भी ईश्वर जानता है, ठीक है। थ्री डी में आप सबको प्रूफ नहीं दे सकते और प्रूफ भी दे देते हो, अंत में जीत जो होती है वो सच की ही होती है, सच्चाई की ही होती है। आज आपको लोग गिराने की कोशिश कर रहे हैं, ठीक है, आपको हराने की कोशिश कर रहे हैं, आपके फैमिली वाले ही आपके अगेंस्ट जा रहे हैं, आपके जो बेस्ट फ्रेंड थे या जो भी बहुत ही प्रिय मित्र थे आप लोगों के, वो तक आपके अगेंस्ट हो रहे हैं, तो आपको डरने की ज़रूरत नहीं है।
जो सही है उसके लिए आप आवाज़ उठाइए और सही कीजिए। और ऐसे भी नहीं करना है कि आप बहुत गुस्से के साथ कोई एक्शन ले रहे हैं, फियर के साथ एक्शन ले रहे हैं, वो भी आपके ऑरा में झलकता है, पता चलता है। एनर्जी आपकी शेक होती है कि आप फियर के साथ बोल रहे हो, एंगर के साथ बोल रहे हो, या आप ईगो के साथ बोल रहे हो, या ईगो के साथ एक्शन ले रहे हो, फियर के साथ एक्शन ले रहे हो। होता है ना पैनिक अटैक पड़ना या कुछ चीज़ें गलत हो रही है, आप एकदम से फाइट फ्लाइट वाली एनर्जी में आ जाते हो कि कहीं कुछ हो ना जाए, ठीक है, कहीं कुछ आगे गलत ना हो जाए। तो जो सरफेस पे आ रहा है, मिरर एक्सरसाइज कीजिए, फियर से रिलेटेड meditation कीजिए, जिससे आपकी फियर की एनर्जी जो सरफेस हो रही है वो सरफेस पे आके रिलीज़ हो जाए। कार्मिक को एंटरटेन करने की ज़रूरत नहीं है, वहाँ पे रिएक्ट करने की ज़रूरत नहीं है। जब टाइम आए सही तब आप बोलिए, ठीक है। छोटी-छोटी बातों पे खुद को इरिटेट नहीं कीजिए, फियर में लेकर मत आइए, let go कीजिए पास्ट की चीज़ों को, क्योंकि ये मैस्कुलाइन एनर्जी है। Let go करना, पास्ट में जाना या पास्ट में ही स्टक रहना, कार्मिक के साथ ही स्टक रहना। तो इस टाइम में कार्मिक साइकिल आप लोगों की रिसर्फेस हो रही है और वहाँ पे बहुत से आपके इश्यूज भी साथ ही साथ सरफेस हो रहे हैं। ये आपका फुल मून आ रहा है, यहाँ आपको ट्रिगर मिल सकते हैं आपके कार्मिक से, फैमिली से। बहुत ज़्यादा फैमिली ड्रामा देखने को मिल सकता है, कार्मिक ड्रामा देखने को मिल सकता है आपको। जहाँ चुप रहना है वहाँ चुप रहिए, जहाँ बोलना है वहाँ डर की वजह से आप चुप मत रहिएगा, बोलिएगा, अपना सच रखिएगा, चाहे वो कोई भी हो, ठीक है। पेरेंट्स भी अगर कुछ गलत कर रहे हैं तो आपको बोलना है। पेरेंट्स को ऐसे नहीं देखना है कि ये बड़े हैं हम छोटे हैं। सही बात रखने के लिए एज को मत देखिए, अपनी बात रखिए, सही गलत को देखिए कि क्या सही है क्या गलत है। कभी-कभी पेरेंट्स ही बच्चों को गलत काम करने में उन्हें सपोर्ट करते हैं और बच्चे ये सोच के आगे बढ़ जाते हैं कि हमारे माता-पिता कह रहे हैं। ऐसा नहीं है माता-पिता गलत सोचते हैं, पर ट्विन फ्लेम का जो थोड़ा सा रिलेशनशिप है फैमिली में थोड़ा सा इम्बैलेंस होता है। इन लॉज के साथ भी हो सकता है, आपके ससुराल पक्ष में कुछ लोग ऐसे हों, या आपके मायके में ही कुछ लोग ऐसे हों, या आपके ब्रदर सिस्टर ही ऐसे हों जो आपके अगेंस्ट हो जाएं, आपको वैल्यू ना दें, आपकी रिस्पेक्ट ना करें, आपको वर्दी ना समझें। बहुत सी चीज़ें होती हैं। मैं स्पेशली twinflames को लेकर ही बोल रही हूँ, हर किसी को लेकर नहीं बोल रही हूँ, ठीक है।
तो आप लोग अपनी इन सब चीज़ों पे वर्क कीजिए, हीलिंग कीजिए, और जो मैनिफेस्टेशन पावर है कहीं ना कहीं इसीलिए आपके जो चीज़ें मैनिफेस्ट कर रहे हैं वो नहीं हो पा रही हैं। आज मैंने रीडिंग भी की है तो वहाँ पे वही लोग मैनिफेस्ट चीज़ें कर पाएंगे, दूसरे चैनल पे रीडिंग की है सॉरी, वही लोग मैनिफेस्ट चीज़ें कर पाएंगे जो सच में अपने सारे डाउट्स, सारे इश्यूज़, फियर के या कंट्रोलिंग, को डिपेंडेंसी, अटैचमेंट जो भी है, कर्मा क्लिनजिंग, आपने सब कुछ कर लिया है, उन्हीं की चीज़ें मैनिफेस्ट होना स्टार्ट होंगी। ठीक है, फुल मून पे आपको कुछ चीज़ें बहुत ही ज़्यादा आपकी लाइफ में अबंडेंस, ग्रोथ, पॉजिटिविटी, प्रोग्रेस, ये तभी पॉसिबल है मैनिफेस्टेशन जब आप हाई वाइब्रेशन में होते हैं। बट डीएफ कहीं ना कहीं मुझे लो वाइब्रेशन में दिख रही हैं, कहीं ना कहीं कार्मिक से डील कर रही हैं या कार्मिक एनर्जी आपकी रिसर्फेस हो रही है। अगर आपकी लाइफ में ऐसा नहीं है तो आप कहीं ना कहीं मिरर कर रहे हो अपने dm को। ठीक है, तो इन पे वर्क करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है इस टाइम पीरियड में, क्योंकि 555 पोर्टल भी आपका नज़दीक ही है और फुल मून भी आपका नज़दीक है। तो इन चीज़ों पे आप वर्क कीजिए, खुद की हीलिंग कीजिए, खुद को ज़्यादा से ज़्यादा पॉजिटिव रखिए, खुद को आ, सबसे ज़्यादा अफर्मेशन दीजिए। और उस अफर्मेशन से आपकी एनर्जी कनेक्ट नहीं हो रही है तो जो भी आपके अंदर स्टक है, जो भी आपकी सोल में एनर्जी स्टोर है, उसको लिख कर रिलीज़ कर दो। जो भी आ रहा है, सप्रेस नहीं करना है। अगर आप सप्रेस कर रहे हो, आपको डर लग रहा है और आप खुद से ही बोल रहे हो कि नहीं मुझे डर नहीं लग रहा है, तो आप कहीं ना कहीं खुद से ही झूठ बोल रहे हो। तो ये सब चीज़ें नहीं करनी हैं, ठीक है। तो चलिए आज के लिए बस इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में हम फिर मिलेंगे, तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए, खुश रहिए, स्वस्थ रहिए।